यदि पिता और पुत्रों की जन्म कुंडली में Ketu सूर्य के साथ युति करता है और साथ ही उन सभी की जन्म कुंडली में Dhanishtha Nakshatra है, तो इसका क्या मतलब है? जब पिता और पुत्र दोनों Ketu सूर्य के साथ युति करते हैं और सभी Dhanishtha Nakshatra में पैदा होते हैं, तो ये संरेखण एक आकर्षक आध्यात्मिक और कर्म संबंधी महत्व रखता है। सूर्य पिता अधिकार और आत्मा के उद्देश्य का प्रतिनिधित्व करता है, जबकि Ketu पिछले जीवन के कर्म, वैराग्य और आध्यात्मिक मुक्ति का प्रतीक है। परिवार में ये युति एक साझा कर्म बंधन का सुझाव देती है, जो आध्यात्मिक पाठों और पैतृक पैटर्न से गहराई से जुड़ा हुआ है। Dhanishtha Nakshatra पर मंगल का शासन है, जो महत्वाकांक्षा, लचीलापन और उत्कृष्टता की खोज के विषयों को उजागर करता है। ये ध्वनि, लय और धन के साथ एक अनूठा संबंध भी विकसित करता है। Dhanishtha में Ketu और सूर्य की युति होने से सफलता और भौतिक इच्छाओं से वैराग्य के लिए एक असामान्य मार्ग की संभावना होती है, जो परिवार को अहंकार से ऊपर उठने और उच्च उद्देश्यों पर ध्यान केंद्रित करने के लिए प्रोत्साहित करती है। पिता और पुत्रों के लिए ये हासिल करने की इच्छा के रूप में प्रकट हो सकता है, लेकिन आंतरिक संतुलन की आवश्यकता भी है। ये संरेखण उन्हें सांसारिक सफलता और आध्यात्मिक विकास दोनों को आगे बढ़ाने के लिए कहता है, जो आध्यात्मिक विकास पर निर्मित पारिवारिक विरासत को उजागर करता है। कृपया अधिक ज्योतिष अंतर्दृष्टि के लिए लाइक और सब्सक्राइब करें।